हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका Unacademy के let's crack NEET PG platform पे। आज मैं आपको toxicology के अंदर एक नया टॉपिक लेके आया हूँ मैं। आज मैं आपको पेस्टिसाइड्स टॉपिक चैप्टर लेके आया हूँ मैं। तो स्टार्ट करते हैं दोस्तों। स्टार्ट करने से पहले थोड़ा अपने बारे में, थोड़ा Unacademy के बारे में बता देता हूँ मैं। मेरा नाम है Dr. Ambuj Mittal और मैं West Bengal University of Health Science का एलमनाई रह चुका हूँ और अपने पास आउट होने के बाद से मैं टीचिंग लाइन से जुड़ गया था और मैंने बहुत सारे स्टूडेंट्स को उनकी मंजिल तक पहुँचाया है। जैसे मैंने आपको बताया, toxicology चैप्टर के अंदर जो टॉपिक लेके आया हूँ वो लेके आया हूँ मैं पेस्टिसाइड, पेस्टिसाइड्स। थोड़ा Unacademy के बारे में बताया था मैं। Unacademy भारत के top educators यहाँ पे आपकी NEET PG के लिए आपको प्रिपरेशन करवाते हैं, गाइडेंस देते हैं, मेंटर करते हैं आपको। यहाँ पे अलग-अलग सब्जेक्ट्स के लिए अलग-अलग एजुकेटर्स यहाँ पे अवेलेबल हैं और ये एजुकेटर्स अपनी फील्ड में एकदम टॉप हैं। यहाँ पे आप, यहाँ पे आपको स्पेशल क्लास की सुविधा मिलती है। इन स्पेशल क्लास का बेनिफिट ये है कि ये क्लासेस एकदम लाइव होती हैं, ये क्लासेस एकदम लाइव होती हैं। तो जितने भी लाइव क्लास के बेनिफिट होते हैं तो वो आप अपने घर पे बैठे-बैठे आप उठा सकते हैं। यहाँ पे सबसे प्लस पॉइंट ये है कि आप यहाँ पे इंटरेक्ट कर सकते हैं एजुकेटर के साथ अपने घर पे बैठे-बैठे। Unacademy प्लेटफॉर्म पे आपको मॉक टेस्ट की सुविधा मिलती है। इन मॉक टेस्ट के थ्रू आप अपनी प्रिपरेशन का इवैल्यूएशन भी कर सकते हैं। यहाँ पे आपको फ्लेक्सिबल शेड्यूल्स मिलते हैं। अगर मैं एग्जांपल के तौर पे इंटर्न्स की बात करूँ तो उनके डेली अलग-अलग ड्यूटी आवर्स रहते हैं। ऐसे में वो जब चाहें अपनी ड्यूटी आवर्स से फ्री होके वो जब चाहें वो हमसे जुड़ सकते हैं, यानी कि वो अपना खुद का टाइम टेबल बना के लर्न कर सकते हैं। यहाँ पे लैंग्वेज प्रेफरेंस मिलती है, जैसे इंग्लिश है, हिंदी है, मलयालम है, तमिल है और भी बहुत सारी लैंग्वेजेस में यहाँ पे आप अपनी प्रिपरेशन कर सकते हैं। यहाँ पे प्रैक्टिस के लिए, यहाँ पे प्रैक्टिस के लिए क्विजेस की सुविधा दे रखी है। इन क्विजेस के थ्रू आप अपनी नॉलेज को टेस्ट कर सकते हैं। जैसे मैंने आपको बताया था स्पेशल क्लासेस लाइव होती हैं, तो ऐसे में आप उन लाइव क्लासेस के अंदर किसी भी चीज़ के लिए डिस्कस कर, कर सकते हैं एजुकेटर के साथ। कोई क्वेश्चन आंसर पूछ सकते हैं, उस क्वेश्चन का आंसर आपको तुरंत मिल जाएगा, यानी कि वन टू वन इंटरेक्शन होता है एजुकेटर के साथ। यहाँ पे इंटरेक्टिव पोल की सुविधा मिलती है। इसका मतलब ये है कि मान लीजिए मैंने, मैं आपकी कोई स्पेशल क्लास ले रहा हूँ और मैंने आपके सामने कोई क्वेश्चन पुट अप किया और उसके लिए चार ऑप्शन जो हैं वो चारों ऑप्शन आपकी स्क्रीन के ऊपर डिस्प्ले हो जाएंगे। बस आपको क्लिक करना है सही ऑप्शन को। तो जैसे आप ऑप्शन क्लिक करते हैं आपको उसका आंसर तुरंत मिल जाता है। अगर आप बहुत ज़्यादा रिमोट एरिया में भी रहते हैं तो भी आपको घबराने की कोई, की कोई बात नहीं है, आपको बस इंटरनेट कनेक्शन चाहिए और आप हमसे जुड़ जाएंगे। इसका मतलब ये हुआ लर्न एनी टाइम एनीवेयर।
आपको बस करना यह है, आपको अपने स्मार्टफोन में Unacademy Learning App को इंस्टॉल करना है। इंस्टॉल करने के बाद आपको Subscription लेना है। Subscription के लिए भी यहाँ पे डिफरेंट ऑप्शंस मिल जाते हैं, जैसे one month, three month, six month, twelve month, twenty four months. लेकिन अगर मैं इन Subscription चार्जेस की बात करूँ तो Subscription लेते समय अगर आप मेरा कोड यूज़ करेंगे L I V E D R M, मेरा जो कोड है वो है L I V E D R M, अगर आप मेरा कोड यूज़ करते हैं तो आपको एडिशनल टेन परसेंट का डिस्काउंट मिल जाता है। यानी कि अगर वन मंथ के Subscription चार्जेस की अगर मैं बात करूँ तो मेरा कोड अप्लाई करने के बाद ये आपको पड़ेगा फोर थाउजेंड फाइव हंड्रेड का। थ्री मंथ के Subscription चार्जेस की अगर बात करूँ तो मेरा कोड अप्लाई करने के बाद ये आपको पड़ेगा इलेवन थाउजेंड टू हंड्रेड फिफ्टी का। सिक्स मंथ के जो Subscription चार्जेस है मेरा कोड अप्लाई करने के बाद ये आपको पड़ेगा एटीन थाउजेंड का। ट्वेल्व मंथ का Subscription लेने पे अगर मेरा आप कोड यूज़ करते हैं तो उस टाइम पे आपको पड़ेगा ट्वेंटी टू थाउजेंड फाइव हंड्रेड का। ऐसे अगर ट्वेंटी फोर मंथ्स की बात करूँ यानी दो साल की बात करूँ तो मेरा कोड यूज़ करने के बाद L I V E D R M, मेरा कोड यूज़ करने के बाद ये आपको पड़ेगा ट्वेंटी सेवन थाउजेंड रुपीज़ का। तो दोस्तों अगर मैं यहाँ पे आपके सामने एक फैक्ट लेके आऊँ तो वन मंथ को के Subscription चार्जेस को अगर मैं और ऐड कर दूँ तो twelve month plus one month equal to thirteen month के Subscription चार्जेस में आपको पूरे दो साल का बेनिफिट मिलता है। यानी कि आपको पे करना है थर्टीन मंथ्स के लिए, लेकिन आपको जो बेनिफिट मिलेगा वो पूरा दो साल के लिए बेनिफिट मिलेगा। तो चलिए दोस्तों इसी के साथ आज का टॉपिक स्टार्ट करते हैं। जैसे कि मैं आपको हमेशा कहते आया हूँ कि जब भी आप पढ़ाई स्टार्ट करें अपने अंदर पॉजिटिव एनर्जी लेके आइए, अपने अंदर बिलीव लेके आइए कि yes I can crack it, I can crack NEET PG. हमेशा अपने अंदर बिलीव रखिए दोस्तों कि आप NEET PG exam क्वालिफाई कर सकते हो, वो भी अच्छी रैंक के साथ। हमेशा अपने अंदर ये पॉजिटिव एनर्जी लेके आया करिए कोई भी स्टडी करने से पहले। तो जैसे मैंने आपको बताया आज का जो टॉपिक है वो पेस्टिसाइड्स के ऊपर मैं लेके आ रहा हूँ रिकॉर्डिंग। तो आज की रिकॉर्डिंग स्टार्ट करते हैं। Pesticides. Pesticides are the compound used to kill pest. Pest may include insect, rodent, fungi etcetera. Pesticides are classified as insecticides, rodenticides, herbicides, fungicides और मिसलेनियस कंपाउंड्स। तो इंसेक्टिसाइड्स की अगर बात करूं तो these are the compounds used to kill और repel insect and related species. For example organophosphate, organophosphates, carbamates, organochlorines और पायरेथ्रॉइड्स। रोडेंटिसाइड्स की अगर बात करूं तो these are the compounds used to kill rodents like rat, mice, mole etcetera. Examples are zinc phosphide, barium carbonate, strychnine, warfarin etcetera. Herbicides की अगर बात करूं तो these are the compound used to kill weeds. Weeds का मतलब होता है दोस्तों जो अनवांटेड जो प्लांट्स आपके घरों वो खेत खलिहान में जो उग जाते हैं। एग्जाम्पल्स है इसका acrolein, glyphosate, glyphosate, paraquat. Fungicides की बात करूं तो these are the compound used to kill fungi and moulds. For example thiocarbonates, sodium azides. Miscellaneous compounds की बात करूं तो इसके अंदर होता है lead, copper, mercury, nicotine etcetera.
तो यहाँ पे हमने डिफरेंट टाइप ऑफ पेस्टिसाइड्स के बारे में जाना। तो इसी के साथ पहला पेस्टिसाइड हम लेते हैं, ये है Organophosphorus कंपाउंड। तो Organophosphorus कंपाउंड क्या आते हैं? Organophosphorus poisoning is the most common poisoning in India, followed by aluminium phosphide. Aluminium phosphide को मैं आगे बताऊंगा, जो ब्रांड नेम जो होते हैं उसका सेल्फोज वगैरह जो होते हैं। Organophosphorus compound are available as dust powder, dust powder और liquid. Organophosphate compound are classified as alkyl compound और एराइल कंपाउंड। एल्काइल कंपाउंड्स के अंदर क्या क्या आते हैं? Such as T E P P, H E T P, O M P A और मैलाथायन। एराइल कंपाउंड्स के लिए क्या क्या एग्जांपल आते हैं इसके? Such as parathion, chlorothion, thiazides, diazinon और पैरोक्सोन। दोस्तों इनको याद करने के लिए एक छोटी सी जो ट्रिक है वो है पराई मलाइका, जैसे पी ए आर वाई पराई और मलाई का, तो ये M A L A K Y मलाई का, ऐसे करके आप याद कर सकते हैं। और पराई, तो पराई मलाइका ऐसे करके आप याद कर सकते हैं। Organophosphorus के एब्जॉर्प्शन, मेटाबॉलिज्म और एक्सक्रीशन की बात करते हैं। Organophosphorus compounds are absorbed by any route, जैसे कि स्किन, कंजक्टिवा, इनहेलेशन, ओरल और by direct injection. Some compound such as parathion are stored in body fat and are released slowly in the circulation, thus prolonging the duration of toxic action. Parathion is first metabolized to paraoxon, which is the active toxic agent, and then to paranitrophenol that is excreted into urine. Palath-, uh, malathion is metabolized in liver by esterases and part of this metabolized product is excreted in urine as phosphate. तो जैसे कि यहाँ पे एक छोटा सा रिकॉल कर दूं मैं, तो जो पैराथायन है वो मेटाबोलाइज हो जाता है पैरोक्सोन में ताकि वो आसानी से यूरिन में एक्सक्रीट हो सके। मैकेनिज्म ऑफ एक्शन की अगर मैं बात करूं तो इसके लिए दोस्तों आपको ये याद रखना पड़ेगा कि इस, ये irreversible inhibitor of acetyl cholinesterase है। तो यहाँ पे ये लिखा हुआ है organophosphorus compound are inhibitors of, inhibitors of acetyl cholinesterase. तो acetylcholinesterase is required to hydrolyse acetylcholine to choline and acetic acid. ये आपने ट्वेल्थ के ये आपने फार्माको काइनेटिक्स के अंदर जो फार्माकोलॉजी जो सब्जेक्ट है उसके अंदर आपने पढ़ा होगा कि एसिटाइल कोलिनेस्ट्रेज जो होता है वो हेल्प करता है, हाइड्रोलाइज करता है एसिटाइल कोलिन को। ये हाइड्रोलाइज करके क्या बनाता है, कोलिन है acetic acid. As a result there is accumulation of acetylcholine with continued stimulation of local receptors and eventually paralysis of nerve और मसल्स। नर्व और मसल्स के अंदर जो लोकल रिसेप्टर्स होते हैं वहां पे एसिटाइल कोलिन का एक्युमुलेशन हो जाता है, एक्युमुलेशन हो जाता है एसिटाइल कोलिन का। Organophosphate intoxication leads to characteristics and plate abnormalities that reflect the degree of acetylcholinesterase inhibitor and increase in acetylcholine concentration at the neuromuscular junction. तो एक पिक्चर के साथ ये समझते हैं। जैसा आपने फार्माकोलॉजी के अंदर पढ़ा ही होगा कि acetate plus coenzyme A plus ATP ये सब मिलके बनाता है एसिटाइल कोएंजाइम ए। इसके अंदर कोलिन जब और ऐड हो जाता है तो कोलिन एसिटाइलेज एंजाइम की मदद से एसिटाइल कोलिन बनता है plus coenzyme A. Acetyl choline के ऊपर कोलिनेस्ट्रेज एक्ट करता है, हाइड्रोलाइज करके बना देता है कोलिन और एसिटेट को। तो Organophosphorus कंपाउंड जो होते हैं वो इस एरिया में एक्ट करते हैं, इसको ये ब्लॉक कर देते हैं। तो flow chart showing mechanism of formation of acetylcholine and inhibition of cholinesterase enzyme by mark X. तो एसिटाइल कोलिनेस्ट्रेज ये जो एंजाइम है इसको इनहिबिट कर देता है। तो जब एसिटाइल कोलिन जब हाइड्रोलाइज नहीं हुआ तो एक्युमुलेट होता रहेगा, तो क्या होगा, तो diagram showing showing action of acetylcholine on receptor due to inhibition of acetylcholinesterase by organophosphorus compound. M indicate muscarinic receptor and N indicate nicotinic receptor. तो ये जितने भी ये डॉट्स वगैरह हैं तो इन्हीं पे ही ये यहाँ पे ये जो रिसेप्टर है इन रिसेप्टर के ऊपर एसिटाइल कोलिन इतना ज़्यादा एक्युमुलेट हो जाता है कि ये चीज़ जो है इफेक्ट करता है इन रिसेप्टर्स के ऊपर। तो यहाँ पे अगर मैं शॉर्ट में लिख दूं तो irreversible, irreversible inhibition, inhibition of acetyl, acetyl cholinesterase, cholinesterases, ये Organophosphorus कंपाउंड का काम होता है। इनके फेटल डोज की दोस्तों अगर बात करूं मैं तो मालाथायोन, मालाथायोन जैसे मैंने आपको बताया था मलाइका, तो अल्काइल एजेंट के अंदर आता है, अल्काइल फॉस्फेट्स के अंदर आता है। तो malathion about 60 gram fatal dose होता है, टीईपीपी होता है 100 ग्राम, ओएमपी होता है 175 ग्राम, पारा, पैराथायोन, पैराथायोन मैंने बताया था पराय यानी कि, अ, एराइल, एराइल कंपाउंड्स के अंदर आता है तो 175 M G, H E T P होता है 350 एम जी, डायाजिनोन होता है 1 ग्राम। और इसका जो फेटल पीरियड होता है दोस्तों ये होता है 24 घंटा।
तो क्लिनिकल फीचर्स की दोस्तों अगर मैं बात करूं तो इसके अंदर क्लिनिकल फीचर्स काफ़ी यूनिक क्लिनिकल फीचर्स आते हैं, आगे मैं समझा दूंगा। तो organophosphorus in, in, organophosphate insecticide poisoning in human can produce acute poisoning. इसके अंदर क्या होता है, due to acute peripheral and central cholinergic block and intermediate syndrome with weakness, a delayed distal polyneuropathy. Acute poisoning की अगर बात करें तो सबसे पहला लेते हैं मस्करेनिक इफेक्ट। तो जो मस्करेनिक जो रिसेप्टर्स होते हैं उनके ब्लॉक हो जाने से क्या क्या इफेक्ट आते हैं बॉडी पे। Due to muscarinic action like, due to muscarinic like action following clinical features are observe. क्या क्या फीचर ऑब्जर्व होंगे, ब्रोंकियल ट्री के ऊपर इफेक्ट करेगा तो उसके अंदर क्या देखने को मिलेगा, cough, increase secretion, bronchoconstriction, wheezing, dyspnoea, pulmonary oedema. GI पे क्या इफेक्ट करता है ये, nausea, vomiting, abdominal cramp, diarrhoea. Sweat gland पे क्या करेगा ये, इंक्रीज स्वेटिंग करेगा। सलाइवरी ग्लैंड पे क्या करेगा, इंक्रीज सलाइवेशन करेगा। लैक्रिमल ग्लैंड्स के ऊपर ये दोस्तों एक खास इसका फीचर है, इंक्रीज लैक्रिमेशन। तो इंक्रीज लैक्रिमेशन होगा लेकिन इसके अंदर रेड टीयर्स निकलेंगे, इसलिए क्या आप ऐसे समझ सकते हैं कि खून के आंसू इंसान रोता है। तो क्रोमोडैक्रोरिया, क्रोमोडैक्रोरिया यानी shedding of red tears due to accumulation of porphyrin in the lacrimal gland in is seen very rarely. तो खून के आंसू होते हैं इसके अंदर। आईज के अंदर क्या दिखेगा, मियोसिस, बर्निंग ऑफ विजन और dimness of vision. Miosis developed due to inhibition of cholinesterases and marked parasympathomimetics stimulation of iris. However, dilatation of pupil in organophosphate intoxication has been recorded. Therefore, it is essentially not to really rely only on pupillary size as diagnostic criteria for organophosphorus compound poisoning. Heart के ऊपर ये क्या शो करेगा, स्लो पल्स करेगा और हाइपोटेंशन शो करेगा। यूरिनरी ब्लैडर पे क्या करेगा, फ्रीक्वेंसी ऑफ मिक्चुरेशन और इसके साथ ही यूरिनरी इनकॉम्पिटेंस, इनकॉन्टिनेंस भी शो करेगा। तो ये जितने भी फीचर्स हैं दोस्तों मस्करेनिक के, इसका एक निमोनिक से याद करते हैं। Muscarinic manifestation can be remember by the mnemonic dumbbells. Dumbbells mnemonic से हम ये याद कर सकते हैं। डी से है डायरिया, डी से है डायरिया, यू से है यूरिनेशन, यू से है यूरिनेशन, एम से है मियोसिस, बी से ब्रोंकोस्पैज्म, फिर बी से आता है ब्रेडिकार्डिया, ब्रेडिकार्डिया, ई से एमएसएस, ई से है यहाँ पे एमएसएस, एल से लैक्रिमेशन, एस से है आपका सलाइवेशन। तो ऐसे करके आप डंबल्स करके आप निमोनिक इसका याद कर सकते हैं मस्करेनिक का। ऐसे आप याद कर सकते हैं कि जो है डंबल्स उठाने में मसल्स का काफ़ी काम होता है, तो जब जिम में जो कोई इंसान जाता है तो अपनी मसल पावर को इंक्रीज़ करने के लिए ही वो डंबल्स उठाता है, तो इसलिए आप इस निमोनिक को ऐसे भी याद कर सकते हैं, अ, कि मस्करेनिक के लिए डंबल्स निमोनिक है। दोस्तों नेक्स्ट बात आता है निकोटिनिक इफेक्ट के ऊपर। तो nicotinic effect are as follows, striated muscles के ऊपर क्या होगा, अ, easily fatigue, weakness, muscular twitching, fasciculation, cramp. Sympathetic, uh, sympathetic ganglia के ऊपर क्या करेगा, pallor, occasional elevation of blood pressure यानी कि hypertension, tachycardia, increase adrenal medulla activity. तो इसके लिए निमोनिक है दो-, दोस्तों मैच। एम से मसल वीकनेस देखने को मिलेगा एंड फेसिकुलेशन देखने को मिलेगा। ए से होगा adrenal medulla activity increase, T से टैकीकार्डिया, सी से क्रैम्प्स इन मसल्स, एस से हाइपरटेंशन। तो ये सारा है। तो एम से muscle weakness, muscle weakness, F से फेसिकुलेशन, ए से है adrenal medulla activity increase, adrenal medulla activity increase, T से है दोस्तों टैकीकार्डिया, सी से क्रैम्प्स इन मसल्स, ये रहा क्रैम्प्स, और एस से है हाइपरटेंशन। नेक्स्ट दोस्तों बात करते हैं ऑर्गेनोफॉस्फेट, ऑर्गेनोफॉस्फेट कंपाउंड्स का सीएनएस के ऊपर क्या इफेक्ट पड़ता है। CNS effect are irritability, apprehension, restlessness, fine, uh, fibrillary tremors of hand, eyelids, face और tongue, muscular weakness, convulsions. The convulsions may be toxic, tonic, limbs stretch and rigid और मे बी क्लोनिक, या तो टोनिक भी हो सकते हैं या फिर क्लोनिक भी हो सकते हैं। क्लोनिक होते हैं repeated, rapid repetitive movement. Clonic convulsions are more common, तो क्लोनिक ज़्यादा होते हैं टॉनिक से। Mental confusion processing to stupor to coma, depression of respiratory and circulatory centre. Next दोस्तों बात करते हैं अदर फीचर्स पे। तो अदर और क्या-क्या फीचर्स देखने को मिलेंगे इसकी पॉइजनिंग में। Toxic myocarditis has been reported, pancreatitis may be noted, the parasympathetic stimulation of pancreas with acetylcholine, pilocarpine और vagal stimulation cause augmentation of the secretory flow and increase intraductal pressure. However, the exact cause of pancreatitis is unknown. Organophosphorus compound produce metabolic acidosis by respiratory depression, bronchoconstriction, pulmonary edema, CNS depression and uh, lacte, lacte, lact acidosis. Cause, cause of death इसके अंदर क्या क्या होगा? Respiratory failure, cerebral hypoxia, hyperthermia, hepatic failure और रेनियल फेलियर। ये सारी इसके अंदर फीचर्स देखने को मिलेंगे कॉज ऑफ डेथ में। इसके दो सिंड्रोम की दोस्तों बात करेंगे, एक होता है इंटरमीडिएट सिंड्रोम और दूसरा होता है दोस्तों डिलेड पॉलीन्यूरोपैथी। तो पहला बात करते हैं इंटरमीडिएट सिंड्रोम की। तो intermediate syndrome is a neurotoxic effect that appears after acute cholinergic crisis but before the ex- expected onset of delayed neuropathy. The cardinal feature of the syndrome is muscular weakness affecting predominantly the upper limb muscles and the neck flexor. Cranial nerve pa-, palsies are common. The intermediate syndrome predominantly affect muscles innervated by the cranial nerves, जैसे कि neck reflexes, neck reflexes, proximal muscles of the limbs and the muscles of the respiration. This syndrome carries a risk of death caused because of associated respiratory depression. The muscle weakness had an on, uh, has an acute onset noticed within 24 to 96 hours before poisoning, after poisoning. Next दोस्तों बात करते हैं डिलेड पॉलीन्यूरोपैथी की। तो delayed polyneuropathy appears 2 to 3 weeks after poisoning. The delayed polyneuropathy is due to inhibition of the enzyme neurotoxic esterases with nerve demyelin-, demyelination. In delayed polyneuropathy, the paralysis is usually limited to the distal muscle of the limbs, cranial nerves and the respiratory muscles are spared. The disorder is characterized by flaccid weakness and atrophy of distal limb muscle or spa-, spasticity and ataxia. तो दोस्तों दोनों को इंडिविजुअल जानने के बाद दोनों के बीच का डिफरेंशिएट देखते हैं, क्या फीचर्स हैं दोनों के बीच में। तो difference between intermediate syndrome and delayed polyneuropathies are time of onset after poisoning कब होगा, एक 1 टू 4 डेज में, और ये होता है 2 टू 3 वीक्स में। साइट्स ऑफ वीकनेस क्या क्या होंगे, अपर लिम्ब के अंदर प्रॉक्सिमल और इसके अंदर डिस्टल। नेक मसल्स के अंदर यहाँ पे प्रेजेंट, लेकिन यहाँ पे कोई भी इफेक्ट शो नहीं करेगा। क्रेनियल मसल्स यहाँ पे प्रेजेंट लेकिन यहाँ पे एब्सेंट। रेस्पिरेटरी मसल्स यहाँ पे प्रेजेंट होंगे जो इफेक्ट करेंगे वीकनेस को, और यहाँ पे एब्सेंट होंगे। इलेक्ट्रोमायोग्राम के अंदर क्या देखने को मिलेगा, टिटेनिक फेट, लेकिन यहाँ पे denervation. Recovery from onset of, uh, recovery from the time of onset क्या होगा यहाँ पे 4 टू 18 डेज, लेकिन यहाँ पे 6 टू 12 मंथ्स। Organophosphate compounds commonly involve, कौन कौन कॉमनली इन्वॉल्व होते हैं, फेंथियोन, डायमिथियोनेट, मोनोक्रोटोफोन्स, लेकिन यहाँ पे कौन कौन होंगे, मिथा-, अ, मिथामिडोफोन्स, ट्राइक्लोरफोस, लेप्टोफोस।
तो यहाँ पे मेन जो है दोस्तों, ये जो साइट ऑफ वीकनेस है ये इंपॉर्टेंट है कि किस किस केस में जो है वीकनेस दिखेगी और किस किस केस में वीकनेस नहीं दिखेगी। नेक्स्ट दोस्तों बात करते हैं डायग्नोसिस की, कि हम इसका डायग्नोसिस कैसे करेंगे। तो कोलिनेस्ट्रेज लेवल को चेक करके, तो depression of RBC cholinesterase level more than 50% of normal indicates organophosphate poisoning. The decrease is due to binding by phosphate group of pesticides. It is better parameter, uh, than plasma cholinesterase, यानी कि आरबीसी कोलिनेस्ट्रेज ज़्यादा अच्छा है प्लाज्मा कोलिनेस्ट्रेज से। Depression of plasma cholinesterase activities more than 50% of normal indications indicates organophosphate poisoning. This test is more specific as plasma constant cholinesterase activity is also depressed in cirrhosis of liver, neoplasm, neoplasia, malnutrition, septicemia due to burn, obstructive jaundice. तो मेन जो होता है इसके अंदर आरबीसी कोलिनेस्ट्रेज लेवल को चेक करते हैं हम इसके अंदर। और क्या तरीका है, कोलेरो, कोलोरीमेट्रिक मेथड। इसके अंदर क्या करेगा, 1 M L sample urine is taken and 1 M L N B B यानी 45% in acetone 4 nitrobenzyl pyridine added and mixed for 30 seconds in vortex mixer. The mixture is heated at 100 degree centigrade for 20 minutes. Organophosphate insecticide shows a characteristic purplish blue color that can be read using uh, spectrophotometer. और क्या क्या तरीके हैं इसके दोस्तों, P nitrophenol test, paper chromatography, thin layer chromatography, gas chromatography, gas chromatography mass spectrometry, high performance liquid chromatography, ECG show right axis deviation, ST segment depression and T wave inversion. तो ये सारी डायग्नोसिस में हम डायग्नोसिस कर सकते हैं इन सब टेस्ट के द्वारा। मैनेजमेंट दोस्तों कैसे करेंगे हम इसका? Principle of treatment consist of stabilization of the patient, decontamination, antidote administration, supportive measures and nursing care. Decontamination हम कैसे करेंगे? स्किन पे अगर गिर गया तो the affected part should be wash thoroughly with copious water, यानी कि अगर स्किन पे गिर गया तो बहुत बस पानी से धोते जाना, 15 से 20 मिनट तक मिनिमम आपको धोते जाना, 15 से 20 मिनट तक धोते जाना है। ऑक्यूलर अगर आंखों पे गिर गया तो क्या होगा, copious eye irrigation with normal saline और टैप वाटर। इंजेक्शन अगर कर लिया तो क्या, तो क्या करेंगे, gastric lavage and administration of activated charcoal.
एंटीडोट क्या है? एंटीडोट एडमिनिस्ट्रेशन, एंटीडोट क्या है? Atropine is competitive antagonist of acetylcholine and block muscarinic manifestations of organophosphate. It does not reverse peripheral muscles, muscular paralysis, which is nicotinic action. The atropine should be given 2 milligrams intravenous promptly with dose repeated every 10 minutes till pupil dilates. Up to 200 milligrams has been, uh, give, has been administered in a day. Some authorities recommend administration of atropine until bronchial and other secretion have dried. According to them, pupil size and heart rate can't be used as endpoint. Continued treatment with maintenance dose may be required for 1 to 2 weeks. तो एंटीडोट के अंदर पहला है एट्रोपिन हम दे सकते हैं। Oximes are used as they help in help to regenerate acetylcholinesterase at uh, muscarinic and nicotinic and CNS sites. Pralidoxime, pralidoxime 2 pm is given IV, uh, intravenous as 500 milligrams per 20 ml infusion in a dose of 1 to 2 gram. Children के केस में 20 to 40 mg पर केजी देते हैं। तो यहाँ पे एंटीडोट की अगर बात करूँ तो एंटीडोट्स, तो एंटीडोट्स हम यहाँ पे दो दे सकते हैं, एट्रोपिन और, और हम यहाँ पे दे सकते हैं हम, अ, प्रालिडॉक्सिम, प्रालिडॉक्सिम। नेक्स्ट बात करते हैं दोस्तों सपोर्टिव मेजर्स के बारे में। तो इसके साथ साथ हम क्या कर सकते हैं, एंटीडोट देने के साथ साथ हम क्या कर सकते हैं, ऑक्सीजन एडमिनिस्ट्रेशन कर सकते हैं, वेंटिलेटर असिस्ट कर सकते हैं, असिस्टेंस देना रहेगा हमें, maintain vital parameters, hydration, urine output, ये सारी चेक करना रहेगा। Convulsion should be control with judicious use of diazepam. तो अगर कन्वल्शंस होते हैं पेशेंट को तो उस केस में हम पेशेंट को डायजेपाम देंगे। अवॉइड गिविंग, इसके अंदर हम क्या नहीं दे सकते हैं, other call and acetylcholinesterase inhibitor such as physostigmine and edrophonium, ये सारी चीजें हम नहीं दे सकते हैं। सक्सिनाइल कोलिन भी नहीं दे सकते फॉर रैपिड इंट्यूबेशन, ये, ये दो चीजें हम नहीं दे सकते हैं। ऑटोप्सी के अंदर हमें क्या-क्या फाइंडिंग देखने को मिलेगी, इंसेक्टिसाइड लाइक स्मेल, जैसे कि समटाइम्स गार्लिकी और केरोसिन लाइक, ये सारी स्मेल देखने को मिलेगी। Froth at mouth and nostril, cyanosis, constricted pupil, stomach contents have insecticide like smell, mucosa stained with compound odor, consist, uh, congested and eroded Congestion of organ, pulmonary edema, cerebral edema, features of toxic myocarditis has been also has been reported. Microscopic examination of heart reveals dilatation of pericardial blood vessels with hemorrhage in the surrounding tissue, interstitial edema of myocardium, inflammatory cells, hemosiderin laden macrophages and fatty infiltration of the myocardium. तो ये सारी चीज़ भी देखने को मिल सकती हैं। मेडिको लीगल इंपॉर्टेंस क्या है दोस्तों इसका? एक्सीडेंटल पॉइजनिंग में occur in farms while spraying in the field और opening the lid of the containers. तो अगर मान लीजिए वो फील्ड में स्प्रे कर रहा है या कंटेनर को खोल रहा है, उस केस में एक्सीडेंटल पॉइजनिंग हो सकती है। Suicidal poisoning is common with this insecticides. Homicidal is rare as it is difficult to mask the smell of insecticide. तो स्टोमक में तो organophosphate compound found in stomach, तो ये स्टोमक में जो, जो ऑर्गेनोफॉस्फेट कंपाउंड था वो ऐसा दिखेगा। Gastric mucosa stain with compound colour and showing congestion, तो ये कलर दिखेगा हमें गैस्ट्रिक म्यूकोसा के अंदर। तो दोस्तों ऑर्गेनोफॉस्फेट कंपाउंड्स के अंदर हमने पहले देखा कि दो टाइप के होते हैं, एल्काइल ग्रुप और एराइल ग्रुप। एल्काइल के लिए मैंने आपको बताया था निमोनिक मलाइका, और एराइल के लिए मैंने बताया था पराया। तो यहाँ पे देता हूँ, जो पैराथायोन था वो आता है आपका एराइल ग्रुप के अंदर, और जो माइलथायोन था वो आ, आ रहा था एल्काइल ग्रुप के अंदर। इसके अंदर दोस्तों मैकेनिज्म ऑफ एक्शन क्या था कि ये इरिवर्सिबल जो है इनिबिशन ऑफ एसिटाइल कोलिनेस्टरेजेस कर देता है ये। इसके अंदर जो मैंने क्लिनिकल फीचर्स मैंने आपको बताया था, bradycardia, increase secretion, constriction of pupil यानी कि मियोसिस कर देता है। इसके अंदर मैंने आपको बताया था रेड टीयर्स देखने को मिलेंगे। इसके मैंने ये भी बताया था कि एंटीडोट के तौर पे हम इसके अंदर हम एट्रोपिन दे सकते हैं और प्रालिडॉक्सिमिन हम प्रालिडॉक्साइम हम दे सकते हैं। तो दोस्तों इसके साथ हम नेक्स्ट टॉपिक स्टार्ट करते हैं। नेक्स्ट टॉपिक है दोस्तों ऑर्गेनोक्लोरीन्स। तो इसके अंदर जैसे मेन है डीडीटी, एंड्रीन, ये सारी चीज़ें हम पढ़ेंगे। तो organochlorine insecticides are chlorinated hydrocarbons and are divided into four types. चार टाइप में डिवाइड होते हैं। पहला है डीडीटी एंड एनालॉग्स, दूसरा है बेंजीन हेक्साक्लोराइड ग्रुप, सी है साइक्लोडीन्स एंड रिलेटेड कंपाउंड्स, इसके अंदर आता है एंड्रीन, एल्ड्रीन, डेल्ड्रीन, ये सारी चीज़ें आती हैं। चौथा है टॉक्सफीन एंड रिलेटेड कंपाउंड, इसके अंदर आता है टॉक्साफीन।
अवेलेबिलिटी कि, किस किस फॉर्म में अवेलेबल होते हैं? These compounds are available as dusting powder, emulsions, granules और सॉल्यूशन, इन सब फॉर्म में ये अवेलेबल होते हैं। फेटल डोज क्या होते हैं इनके? डीडीटी 15 टू 30 ग्राम इसका फेटल डोज होता है। लिंडेन का फेटल डोज होता है 15 टू 30 ग्राम। ऐसे ही एल्ड्रीन, एंड्रीन, इन सब के फेटल डोज होते हैं 2 टू 6 ग्राम। तो मेन होते हैं दो-, दोस्तों इसके अंदर डीडीटी और लिंडेन। तो इसकी मैं एक इमेज दिखा देता हूँ। ये है डीडीटी, ये है डीडीटी और ये है लिंडेन, पाउडर फॉर्म में है ये। तो दोस्तों इनके एब्जॉर्प्शन, मेटाबॉलिज्म और एक्सक्रीशन की बात करते हैं। तो एब्जॉर्प्शन होगा organochloride chloride compound are absorb through skin, inhalation and through gastrointestinal tract. Most of the compounds are metabolized slowly in the body and remain in tissue, especially in fatty tissue for prolonged duration. These compounds are metabolized in liver and are excreted in urine, feces and milk. ये, अ, मैकेनिज्म ऑफ एक्शन क्या होगा इसका? Organochlorines affect nerve impulse tran-, transmission by altering membrane sodium potassium flux, resulting in CNS hyperexcitability. Organochlorines produce myocardial irritabilities, thus pre-, predisposing to cardiac arrhythmia. DDT की अगर बात करूं, DDT and related compounds affect the sodium channel and sodium conductance across the neuroaxonal membrane, especially of axon. Cyclodine and lindane appears to inhibit the GABA mediated chloride channel in the CNS. तो इन सब तरीके से इसका मैकेनिज्म ऑफ एक्शन होता है। क्लिनिकल फीचर्स की दोस्तों अगर बात करूं तो एक्यूट पॉइजनिंग के केस में जीआईटी में क्या क्या, जीआईटी पॉइजनिंग के अंदर क्या देखने को मिलेगा? नोजिया, वॉमिटिंग, डायरिया, हाइपरपैरेस्थीसिया और paraesthesia of mouth and face. CNS के अंदर क्या देखने को मिलेगा? Headache, vertigo, myoclonus, mydriasis, weakness, agitation, confusion, convulsions, coma. Respiratory system के अंदर क्या देखने को मिलेगा? कफ, वीजिंग, इफ एस्पिरेशन और इनहेलेशन अकर। रीनल फेलियर देखने को मिलेगा, हेपेटाइटिस देखने को मिलेगा और डर्मेटाइटिस भी देखने को मिलेगा एक्यूट पॉइजनिंग के अंदर। नेक्स्ट दोस्तों बात करते हैं क्रोनिक पॉइजनिंग की। तो exposure of this compound for prolong duration may result in cumulative toxicity characterized by anoxia, weight loss, weakness, tremors, opsoclonus, ataxia, pseudo tumor cerebri, abnormal mental changes, oligospermia, thrombocytopenia, uh, thrombocytopenia purpura, lindane and BSC have been linked to aplastic anemia.
तो क्लोनिक पॉइजनिंग के अंदर ये सारी चीज़ें देखने को मिलेंगी। नेक्स्ट दोस्तों बात करते हैं इसके मैनेजमेंट की। तो इसके मैनेजमेंट में क्या क्या आता है, स्किन के अंदर अगर गिरता है तो क्या करेंगे हम, the affected part should be wash thoroughly with copious water. जैसे मैं आपको बताता हूँ 15 से 20 मिनट तक मिनिमम धोते जाना पानी से। ऑक्यूलर यानी कि आंखों पे गिर गया तो क्या करेंगे, copious eye irrigation with normal saline और टैप वाटर। अगर इंजेस्ट, अगर किसी ने इंजेस्ट कर लिया तो gastric lavage and administration of activated charcoal, oxygen administration and ventilator assistance, maintain vital parameters, hydration, urine output. Convulsion should be controlled with John, uh, judicious use of diazepam or lorazepam. Hyperthermia should be managed in usual way. Arrhythmia can be managed with lidocaine. तो इन सब चीज़ से हम मैनेजमेंट कर सकते हैं। तो जैसे पानी से धोना रहेगा, एक्टिवेटेड चारकोल कर दे सकते हैं, गैस्ट्रिक लेवाज कर सकते हैं। हम इसके अंदर वाइटल पैरामीटर्स को चेक करते हुए हम अगर कन्वल्शंस देखने को मिलते हैं तो लोराज़ेपाम, डायज़ेपाम दे सकते हैं। हम इसके अंदर अगर एरिथमिया देखने को मिला है तो लीडोकेन भी दे सकते हैं। तो अवॉइड गिविंग, तो इसके अंदर क्या क्या हम नहीं दे सकते, एपिनेफ्रिन हम नहीं दे सकते, may cause exacerbate ventricular arrhythmias, atropine नहीं दे सकते, ऑयल बेस्ड फ्लूइड, फूड और कैथर, कैथार्टिक्स, ये सारी चीज़ें हम नहीं दे सकते। जैसे एट्रोपिन के बारे में हमने देखा था कि जो ऑर्गेनोफॉस्फेट कंपाउंड्स होते हैं उसके अंदर ये एंटीडोट होता है, लेकिन इसके केस में हम नहीं दे सकते हैं। नेक्स्ट दोस्तों बात करते हैं ऑटोप्सी फाइंडिंग की। तो ऑटोप्सी फाइंडिंग के अंदर भी क्या क्या देखने को मिलता है, insecticides like smell, froth at mouth and nostril, cyanosis, congestion of organ, pulmonary oedema, cerebral oedema, ये सारी चीज़ें ऑटोप्सी फाइंडिंग के अंदर देखने को मिलेगा। मेडिको लीगल इंपॉर्टेंस की अगर मैं बात करूं तो एक्सीडेंटल पॉइजनिंग में occur in farmers while spraying in the field or opening the lid of the containers. Suicidal poisoning is also common with this insecticide. Homicidal is rare as it is difficult to mask the smell of the insecticide. तो दोस्तों इसी के साथ ऑर्गेनोक्लोरीन कंपाउंड भी खत्म होता है। तो एक बारी रिवाइज कर देते हैं इसको। तो इसके मेन है डीडीटी और एंड्रीन। सबसे पहले एंड्रीन के बारे में बात करते हैं, रिवाइज कर देता हूँ। एंड्रीन को प्लांट पेनिसिलिन के नाम से भी जाना जाता है, प्लांट पेनिसिलिन के नाम से भी जाना जाता है। एंड्रीन के अंदर जैसे मैंने आपको आ, कहा था कि माइड्रेसिस देखने को मिलता है इसके पॉइजनिंग के अंदर, तो माइड्रेसिस देखने को मिलता है। और इसके अंदर कॉन्ट्राइंडिकेटेड क्या होता है, प्रालिडॉक्सामीन। तो प्रालिडॉक्साइम जो है कॉन्ट्राइंडिकेटेड होता है। इसके अंदर जैसे मैंने बताया था कि ये जो है फैट सबक्यूटेनियस सबक्यूटेनियस फैट डिपोजिशन हो जाता है, जिसकी वजह से टॉक्सिसिटी बढ़ जाती है। लेकिन इसकी वजह से जो है good site for investigation, investigation करने के लिए भी गुड साइट बन जाती है ये। तो good site for investigation. DDT की अगर बात करूं तो डीडीटी का जो फेटल डोज जो मैंने बताया था 20 ग्राम बताया था, 20 टू 30 ग्राम बताया था मैंने डीडीटी। तो दोस्तों इसके साथ आज का टॉपिक खत्म करते हैं। एंड करने से पहले, you get what you work for not you wish for, यानी कि अगर आप यही सोचते रहेंगे कि भाई मुझे NEET PG मिल जाए, NEET PG मिल जाए, और उसके लिए आप कोई काम नहीं करते हैं तो वो कभी नहीं मिलेगी। आपको उसके लिए हार्ड वर्क करना पड़ेगा, आपको इसके लिए मेहनत करनी पड़ेगी, उसके लिए टाइम निकालना पड़ेगा, टाइम देना पड़ेगा, वर्क करना पड़ेगा। अगर आप यही सोचते रहेंगे कि भाई मैं जो है एम्स का फॉर्म भर देता हूँ और एम्स मेरे को मिल जाएगा, यही सब करते रहेंगे, ख्याली पुलाव नहीं पकाना है, हमें उसके लिए काम भी करना रहेगा। तो इस कोट, इस कोटेशन से, इस कोट से, इस कोट से हमें यही सन में यही हमें सीखनी चाहिए कि हमें विश करने से भी ज़्यादा हमें उसके लिए वर्क करना पड़ेगा, और वो भी हमें हार्ड वर्क करना पड़ेगा, तभी हमें वो चीज़ मिलेगी। अगर हम सिर्फ सोचते रहेंगे और हम उसके लिए हार्ड वर्क नहीं करेंगे तो वो चीज़ कभी नहीं मिलेगी। तो इसलिए दोस्तों अगर जिन लोगों ने ड्रॉप लिया है इस साल, उन लोगों से रिक्वेस्ट है कि वो पढ़ाई स्टार्ट कर दें। अगर वो सिर्फ यही सोच, सोचेंगे कि एग्ज़ाम से 2 महीने पहले बुक खोल के हम पास हो जाएंगे, अच्छे नंबर से रैंक ले आएंगे, अगर उन, उनकी ये सोच है, वो ऐसे ही सोचते हैं, इन सब करके उनकी NEET PG क्रैक हो जाएगी, उनको NEET PG मिल जाएगी, तो ये गलत है। आपको अभी से ही वर्क करना स्टार्ट करना पड़ेगा। जिन लोगों ने स्टार्ट कर दिया उनके लिए बहुत अच्छी बात है, जिन लोगों ने स्टार्ट नहीं किया उनसे मैं यही कहूँगा, बार बार कहूँगा कि अभी भी मौका है, अपनी पढ़ाई स्टार्ट कर दीजिए, क्योंकि अभी भी 8-9 महीने बाकी हैं। अभी भी अगर आप पढ़ाई स्टार्ट करते हैं तो 4 से 5 महीने में आप अपना कोर्स खत्म करके आप अपना रिवीजन स्टार्ट कर सकते हैं। तो दोस्तों इसी के साथ आज का वीडियो मैं एंड करता हूँ। एंड करने से पहले हमारा जो channel Let's Crack NEET PG उसको सब्सक्राइब करिए, बेल आइकन को प्रेस करिए। अगर आप बेल आइकन को प्रेस करते हैं तो हमारी नई नई वीडियोस का नोटिफिकेशन आपको आता रहेगा, तो इससे कोई भी वीडियो मिस नहीं होगी। आपसे दोस्तों रिक्वेस्ट है कि, अ, वीडियो को लाइक ज़रूर करा करिए। अगर आप लाइक करते हैं तो हमें अंदर से और भी ज़्यादा मोटिवेशन आता है कि हम और भी ज़्यादा स्लाइड्स रखें, क्योंकि ये रिकॉर्डेड सेशन है तो यहाँ पे जो है कोई भी डाउट क्लियर नहीं हो पाएगा क्योंकि ये रिकॉर्डेड सेशन है ये। तो ऐसे में हम लोग कोशिश करते हैं कि ज़्यादा से ज़्यादा हम स्लाइड्स रखें, ज़्यादा से ज़्यादा हम इमेजेस रखें, ज़्यादा से ज़्यादा हम पॉइंट्स रखें, ताकि, अ, अगर आप डाउनलोड करके आप वो स्लाइड्स देख सको या स्क्रीनशॉट लेके आप फ्री टाइम में उसको देख सको या आप अपने नोट्स बना सको उन स्लाइड्स के द्वारा।
जैसे मैंने आपको बताया दोस्तों, ये रिकॉर्डेड सेशन होता है, तो ऐसे में अगर आपके कोई भी डाउट है तो आप ऐप के अंदर मेरी स्पेशल क्लास के अंदर आप मेरे से डाउट क्लियर कर सकते हैं। उसके अंदर मैं लाइव पढ़ाता हूँ। लाइव पढ़ाने का यही बेनिफिट है कि आपका ये एकदम ऑफलाइन क्लासेस की तरह लगेगा, बस फ़र्क इतना है कि आप अपने घर के सेफ इन्वायरमेंट में रह के आप क्लासेस ले रहे होंगे। तो दोस्तों, जैसे कि आप जानते हैं कोरोना वायरस की महामारी इतनी फैल रही, लॉकडाउन चल रहा है पूरे भारत में, तो ऐसे में हमारा घर के लिए कहा गया है कि अपने घरों में रहिए। तो ऐसे में आप अपने घर में रह के आप एकदम लाइव क्लासेस करके आप अपने घर पे सेफली जो है NEET PG preparation कर सकते हैं। जैसे मैंने आपको बताया था, एक फीचर मैंने बताया था कि इसके अंदर अगर मान लीजिए हम कोई क्वेश्चन पूछे जिसके चार ऑप्शन है, वो चार ऑप्शन आपकी स्क्रीन के ऊपर रिफ्लेक्ट हो जाएंगे। आपको बस करेक्ट ऑप्शन चूज करना है। जैसे आप वो ऑप्शन चूज करेंगे आपके सामने करेक्ट आंसर आ जाएगा। तो दोस्तों इसी साथ आ, मेरा जो कोड है वो है L I V E D R M. अगर Subscription लेते समय अगर आप मेरा कोड यूज़ करते हैं L I V E D R M, तो आपको एडिशनल टेन परसेंट का डिस्काउंट मिल जाएगा। यानी कि अगर आप ट्वेंटी फोर मंथ का Subscription लेते हैं तो उसके चार्जेस है थर्टी थाउजेंड रुपीज़, लेकिन अगर आप मेरा कोड यूज़ करेंगे L I V E D R M तो आपको थर्टी थाउजेंड नहीं देना, ये आपको पड़ेगा ट्वेंटी सेवन थाउजेंड रुपीज़ का सिर्फ। ऐसे ही दोस्तों अगर आप वन मंथ का Subscription लेते हैं तो वन मंथ के जो Subscription चार्जेस हैं वो हैं फोर थाउजेंड फाइव हंड्रेड। ऐसे ही दोस्तों जो ट्वेल्व मंथ के जो Subscription चार्जेस हैं वो होते हैं ट्वेंटी टू थाउजेंड फाइव हंड्रेड। अगर मैं इनको ऐड करूं तो ट्वेंटी सेवन थाउजेंड रुपीज़ बनता है। तो यानी कि आपने देखा थर्टीन मंथ्स यानी कि तेरह मंथ के Subscription में ही आपको पूरे पूरे दो साल का बेनिफिट मिल रहा है। यानी कि आपको पे करना है थर्टीन मंथ्स का, लेकिन आपको जो सुविधा मिलेगी वो पूरे दो साल के लिए मिलेगी। तो दोस्तों इसी साथ साथ और भी काफ़ी सारे बेनिफिट्स हैं। तो आपसे रिक्वेस्ट है दोस्तों, ऐसे जो कोरोना वायरस का महामारी काफ़ी फैल रहा है देश में, जैसे मैं आज की न्यूज़ में चेक कर था छः हज़ार के आसपास पहुंच चुका है पूरा आंकड़ा। तो ऐसे में हम लोग मेडिकल फील्ड से बिलोंग करते हैं, तो ऐसे में हमारा फ़र्ज़ बनता है कि हम जितना ज़्यादा से ज़्यादा सर्व करेंगे उतना ज़्यादा से ज़्यादा हेल्प होगी। इन सब से भी बड़ी बात यह है कि र्यूमर फैलने से बचाएं। हम लोग मेडिकल फील्ड से हैं तो हमारा सबसे इस टाइम पे अगर हमारे सामने कोई गलत र्यूमर्स आती हैं तो उनको फैलने से बचाना हमारा कर्तव्य भी होना चाहिए। लोगों के बीच में अवेयरनेस फैलानी चाहिए। अब अपने आस पड़ोस में या हॉस्पिटल में अगर मान लीजिए कोई बिना मास्क के घूम रहा है या या कोई गाइडलाइंस का प्रॉपरली फॉलो नहीं कर रहा है गाइडलाइंस को, तो ऐसे में हमारा फ़र्ज़ बनता है कि हम ऐसे में उनको जो है सही जो चीज़ है वो हम उनको बताएं ताकि उनके अंदर कोई भी गलत चीज़ ना रहे।
तो दोस्तों इस साथ आज की वीडियो एंड करता हूँ। इसका नेक्स्ट पार्ट की रिकॉर्डिंग मैं कर रहा हूँ, उस नेक्स्ट पार्ट के अंदर जितना भी पेस्टिसाइड्स हैं मैं वो पूरा कवर करवा दूंगा। जैसे स-, अ, वो सेल्फॉस जैसे मैंने कहा था वो सब हो गया, इसके अंदर जैसे कार्बामेट वगैरह हो गए, तो ये सारे टॉपिक्स मैं कवर करवा दूंगा। तो तब तक के लिए इस वीडियो के लिए, अ, जो है दो टॉपिक मैंने करवाए, ऑर्गेनोफॉस्फेट्स और ऑर्गेनोक्लोरीन कंपाउंड। चलिए दोस्तों मैं एंड करता हूँ, तब तक के लिए थैंक यू।